हम लोग इसी सपना के साथ जीते थे ना, इंटर पास करेंगे तो नेवी एयरफोर्स ज्वाइन करेंगे, आर्मी में जाएंगे। आज आर्मी को अग्निवीर बना दिया इन लोगों ने, नौकरी नहीं है, रेलवे की नौकरी खत्म। हम लोगों को एकजुट होकर वैशाली से बैकवर्ड को चुनना पड़ेगा। हम जब नौकरी करेंगे, पैसा कमाएंगे, बिजनेस करेंगे तो अपना पैसा से द्वार बना लेंगे, तो उनका पैर पकड़ना है। खरंजा नहीं बनाने की ठेकेदारी देगा आप लोगों को, कर लीजिए कोशिश, बने पचहत्तर साल से कोई ठेकेदार। हम गरीब परिवार में पैदा हुए हैं, गरीब मरेंगे नहीं। वैशाली में पचहत्तर साल से कोई दलित, न पिछड़ा, न कुर्मी, न कुशवाहा, न यादव, कोई बैकवर्ड समाज का आदमी चुनाव नहीं जीता है। तो ये रिप्रेजेंटेशन भागीदारी की लड़ाई है। ये लड़ाई गरीब परिवार में पैदा होकर अमीर बनने की है। हम गरीब परिवार में पैदा हुए हैं, गरीब मरेंगे नहीं। तो मैं गरीब परिवार में पैदा हुआ था, मेरे माता पिता गरीब थे, लेकिन हमने शिक्षा प्राप्त की, पढ़ाई लिखाई की, पत्रकारिता किया। आज अपना national dastak चलाता हूँ, दस मिलियन सब्सक्राइबर है, अब पचास करोड़ की व्यूअरशिप है। मैं चुनाव लड़ने क्यों आया हूँ? मैं चुनाव लड़ने इसलिए आया हूँ कि एक तो मैं वैशाली का हूँ और वैशाली में पचहत्तर साल से कोई दलित, न पिछड़ा, न कुर्मी, न कुशवाहा, न यादव, कोई बैकवर्ड समाज का आदमी चुनाव नहीं जीता है। तो ये रिप्रेजेंटेशन भागीदारी की लड़ाई है। एक वाक्य सुनाऊंगा, आप सब टीवी देखते हैं ना तो यूट्यूब पर जाके देखिएगा। संविधान नाम से कार्यक्रम आया, मेरे दोस्त हैं गुरदीप सप्पल, उन्होंने बनवाया था राज्यसभा टीवी में। बाबा साहेब संविधान, जब संविधान बन रहा था तो ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे। मैं बड़ा नाप तोल के बोलता हूँ और कोई बात गलत नहीं बोलता हूँ, क्योंकि पत्रकार भी हूँ। नेता के तरह कोई लफबाजी भी नहीं करूँगा, झूठ भी नहीं बोलूँगा, जो रहेगा सच वही कहूँगा। तो बाबा साहब ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे और कुछ लोग ऐसे थे जो चाहते थे कि उस संविधान न लिखें, लेकिन किसी में हिम्मत नहीं थी कि उनको जाके ये बात कहे, क्योंकि आरक्षण हमारे लिए जरूरी था, बैकवर्ड दलित पिछड़ों का। सरदार पटेल को भेजा गया बाबा साहब के यहाँ। तो बाबा साहब ने कहा कि पटेल साहब, पटेल जी सम्मान करते कि मैं जानता हूं कि आपको किसने भेजा है, लेकिन आप बताइए। तो उन्होंने कहा कि डॉक्टर अंबेडकर, ये जो आरक्षण वाला प्रावधान है, उस समय एस सी, एस टी और ओबीसी तीनों का आरक्षण का बाबा साहब ने प्रावधान किया था। तीन सौ चालीस, तीन सौ इकतालीस, तीन सौ बयालीस आर्टिकल है संविधान में। तो उन्होंने कहा कि ये आरक्षण के प्रावधान मत कीजिए, इससे लोग नाराज हो जाएंगे। तो बाबा साहब ने कहा कि हम जानते हैं कि ये आप नहीं चाहते हैं, आप किसको किसी ने भेजा है, क्योंकि खुद प्रधानमंत्री उनको बनना था, उनको नहीं बनाया गया। फिर बाबा साहब को भी रास्ते से हटाने की बात हुई। उन्होंने कहा कि हम जानते हैं आपको भेजा गया है और ये लीजिए इस्तीफा, आप कहेंगे तो हम इस्तीफा दे देंगे। बाकी किसी की हिम्मत नहीं थी कि बाबा साहब से इस्तीफा मांग लेता। सरदार पटेल, लौह पुरुष सरदार पटेल को भेजा गया। तब सरदार पटेल ने कहा कि बाबा साहब हम किसान हैं और बीज देख के बता देते हैं कि फसल कैसा होगा, इस्तीफा को ही फाड़ के डस्टबिन में डाल दिए। और तब सरदार पटेल चले गए और तब बाबा साहब सर्वे सर्वा संविधान लिखे और बाबा साहब ने हमारे लिए आरक्षण का प्रावधान किया जो बिरानवे में लागू हुआ। आज दो हज़ार छह में हम लोग को स्कूल कॉलेज में आरक्षण मिला है बैकवर्ड समाज को। अब आप बताइए कि दो हज़ार छह में हम लोग को मिला है, हम लोग पहला नस्ल है जो ग्रेजुएशन बीए एमए कर रहे हैं, हम अपने घर के पहला एमए हैं। तो भाई ये लड़ाई संसाधन की है, ये लड़ाई अमीर होने की है। सड़क हम बनाए, खेत हम जोते, मजदूरी हम करे, बैल भैंस हम पाले, अब मजा कोई और मार रहा है। आज हमारे बच्चों के लिए नौकरियां नहीं हैं, प्राइवेटाइजेशन हो रहा है रेलवे के। हम लोग इसी सपना के साथ जीते थे ना कि इन, इन मैट्रिक पास कर लेंगे तो एयरफोर्स ज्वाइन कर लेंगे, इंटर पास करेंगे तो नेवी एयरफोर्स ज्वाइन करेंगे, आर्मी में जाएंगे। आज आर्मी को अग्निवीर बना दिया इन लोगों ने, नौकरी नहीं है, रेलवे की नौकरी खत्म। पूरा का पूरा बैकवर्ड समाज का, ओबीसी समाज का, कुर्मी समाज हो, यादव समाज हो, कुशवाहा समाज हो, बैकवर्ड समाज हो, दलित समाज हो, पिछड़ा समाज हो, हमारे पास थोड़ी बहुत जोत की जमीन है, हमारे बाप दादा उससे गुजारा कर लिए, हमारा गुजारा होगा? जमीन हमारी माँ है, हमारी ताकत है, लेकिन हमको बाहर का भी आमदनी चाहिए। बहन की शादी करनी है, छत बनाना है, समाज में मान सम्मान भी चाहिए। नौकरी ना होगा तो शादी नहीं होगा। हम यही 25 साल पढ़े लिखे पढ़े हैं, यही आर्यन कॉलेज से पढ़े हैं, यही वैशाली में बड़े हुए हैं। हम लोगों को एकजुट होकर वैशाली से बैकवर्ड को चुनना पड़ेगा। और क्यों चुनना पड़ेगा अब बताइए। आरक्षण की बात होगी तो मुन्ना शुक्ला आरक्षण के खिलाफ रहेगा कि पक्ष में रहेगा? उसका तो अपने समाज के 10% आरक्षण है, उसके पक्ष में न जाएगा। अब बीना देवी कहाँ रहेंगी वो? हम जब नौकरी करेंगे, पैसा कमाएंगे, बिजनेस करेंगे तो अपना पैसा से द्वार बना लेंगे, दोनों का पैर पकड़ना है। खरंजा नहीं बनाने की ठेकेदारी देगा आप लोगों को, कर लीजिए कोशिश। बने 75 साल से कोई ठेकेदार? नाला पुलिया खरंजा सब वही बनाता है। और ओकरे रुपया, जे रुपया लोग कमा के रखा है, उससे गाड़ी घुमाएगा चुनाव में। आपको लगता है कि गाड़ी वाला के वोट दे दे, पैसा छीट रहा है उसको वोट दे दे। रे जे 50 करोड़ 100 करोड़ खर्चा करेगा वो 200 करोड़ कमाएबो तो करेगा कि अपना घर से खर्चा करेगा? आज जे 100 करोड़ लगाएगा वो 200 करोड़ कमाएगा तो आपको क्या देगा?
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।